हेलो एवरिवन कैसे आप सब आज मैं आपको बहुती फिटिंग साडी बताऊंगी कि आप फिटिंग साडी किस तरह से पहन सकते हो और यह मेकप लूग अगर आप देखना चाहते हो तो सीमा जेटली चेनल पर देख सकते हो और उसमें मैंने साडी पहनी थी तो वही साडी और इस मेकप लूग का लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी आप चेक कर लिजेगा तो आज मैं आपको दो तरह से टाइट फिटिंग की साडी बताऊंगी तो पहले साडी को इस तरह से इनर में एक तरप से राइट हैंड साइड से अंदर कर लेंगे और इस तरह से और अगर आपको खुली पल्लू की लेनी तो आप इस तरह से खुली पल्लू की भी ले सकते हो और खुली पल्लू की भी साडी काफी अच्छी लगती है और कट स्लिप का अगर आपने ब्लॉय पहना है तो उसमें प्लीट्स वाली साडी काफी अच्छी लगती है तो आज मैं आपको प्लेट्स वाली ही साड़ी बताऊंगी तो पल्लू आपको जितना लंबा लेना है आपको उतना लंबा आप लेन्थ लेलो लेन्थ लेने के बाद आप इसको इधर सिक्यूर कर दो मतलब एक करब से और उसके बाद आप प्लेट्स लेना सुरू करो सोल्डर से हटा करके और इस तरह से आप प्लेट्स ले लो आपको पतली चोड़ी जित्ती जैसी बनानी है आप उसे अपने हिसाब से बना लो मेरे को नज़्यादा पतली अच्छी लगती है नज़्यादा चोड़ी तो मैं अपने हिसाब से बना ले रही हूँ और इसको अच्छे से सेट कर लेंगे कि सब बराबर बराबर प्लेट्स हो और इसको इस तरह से सोल्डर पे डाल देंगे फिर एक बार सेट कर लेंगे और यहाँ पर पिल्न से सिक्यूर कर देंगे सेटी पिन आप पीछे की तरफ लगाएगा आगे थोड़ा सन्ना लगाएगा कि आगर आप आगे सोल्डर पे लगाओगे तो पल्ला बार बार आगे आगा तो थोड़ा पीछे करके ही लगाएगा और left hand side के solder पे मैं पिंसे सिक्यूर कर दूँगे फिर उसके बाद पूरी साड़ी को इस तरह से खीचेंगे left hand से ही और इसको हम आगे की तरह प्लाएंगे और इसको इस तरह से tight करके यहाँ पर secure कर देंगे इस तरह से अब इसके बाद हम प्लीट्स बनाना सुरू करेंगे right hand side से और यह भी आप थोड़ी चोड़ी ही रखो ज़्यादा पतली नहीं रखेंगे और इस तरह से बना लेंगे अब मैं आपको दो तरह से बताऊंगी तो पहले मैं इस तरह से आपको बता रही हूँ पहला तरीका कि आप किस तरह से tight fitting की लो तो इस तरह से बनाने के बाद थोड़ा सा कप्ड़ा यहाँ पर मैं छोड़ दूँगी जैसे दो प्लीट्स बहर का कप्ड़ा छोड़ दिया जाएगा और बाकी प्लीट्स को अच्छे से set कर लेंगे कि बराबर बराबर हो आप चाहो तो यहाँ पर प्लीट्स को set करने के बाद pin भी लगा सकते हो मैंने यहाँ pin नहीं लगाई है और इसको इस तरह से करने के बाद देखा आप लेफ्ट हैंड साइड मैंने थोड़ा सा कप्ड़ा छोड़ दिया है यह वाला जो आपको दिख रहा होगा और बाकी प्लीट्स को मैं अंदर कर लूँगी इस तरह से अब क्या करेंगे राइट हैंड साइड पे अपने जो इनर है उसमें थोड़ा सा ऐसे करेंगे अंदर हैंड डाल करके इस तरह से और यह जो कप्ड़ा छुटा है वो अंदर से खीचने की कोसिस करेंगे आप देखोगे आराम से आ जाएगा और यहाँ पर खीच लाएंगे आपको जितना भी टाइट करना है आप उतना इसको खीच करके टाइट कर सकते हो आपका इधर से टाइट होता जाएगा कमर के पास से यह देखिए जितना भी आपको खीचने है और बाकी जो आपका कप्ड़ा बच्चा खीच के आप लाए हो उसको इस तरह से अंदर कर लो यह आपका पहला तरीका होगा आप देखो कितनी टाइट फिटिंग क्यों गए अगर आप लेकिन इस तरह से नहीं कर पा रहे हो आपको अगर नहीं आ रहा है कि किस तरह से खीचें और क्या करें तो आपको मैं दूसरा तरीका भी बता दे रही हूँ कि आप इस तरह से जो आप लाए थे लेफ्ट हैंड साइड से उसको अच्छे से खीच करके एक तरफ सेट कर दो अंदर खीच करके सेट कर दो और उसके बाद जो प्लीट्स है ना उनको इस तरह से पहले खीच लिया और इस तरह से टक कर लिया टक करने के बाद तो आपने इनर पेना उसी में टक कर लेंगे उसके बाद ये प्लीट्स को अंदर इस तरह से सेट कर देंगे तो ये दूसरा तरीका हो गया तो ये आप टाइट फिटिंग की साड़ी इस तरह से पहन सकते हो तो ये काफी खुबसूरत लगती है और कट सिल्फ के साथ टाइट फिटिंग की साड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और पल्लू वाली भी अगर प्लीट्स वाली काफी अच्छी लगती है तो इस तरह से ये साड़ी हुई और इसका जो मेकप लुक है ना वो मैंने सीमा जेटली चैनल पर डाला हुआ है तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आप चेक कर लीजेगा उपर कार्स में भी देख लीजेगा वीडियो अच्छा लगी मेक शेयर लाइक शेयर कमेंट्स जर करीगा बाइ